Hello friends, welcome to another video of stock market. Friends, Solara active pharma science की ओर से सितंबर क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। अनऑडिटेड रिजल्ट आउट हो चुका है, जो कि second quarter half year ended का रिजल्ट है। आज के इस वीडियो में कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे कंपनी की ओर से डिविडेंड को लेकर कोई अपडेट नहीं आया है, कंपनी कोई भी डिविडेंड को लेकर अपडेट नहीं दिया है। तो हम लोग चलते हैं कंपनी के रिजल्ट्स पर। और पहले यहाँ पे नंबर जो दिया गया करोड़ में दिए गए हैं। इनकम है इस बार का 426.4 करोड़ का, लास्ट ईयर में करंट लास्ट क्वार्टर में 364 करोड़ का और करंट क्वार्टर में 347 करोड़ का इनकम है। Income quarter on quarter, year on year दोनों में डिक्रीज करता हुआ देखने को मिला है, क्योंकि कंपनी का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन 425 करोड़ का लास्ट ईयर था, 363 करोड़ का लास्ट क्वार्टर में, 346.9 करोड़ का करंट क्वार्टर में रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन था। और रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में डाउन होने की वजह से ही कंपनी के टोटल इनकम में डाउन हुआ है। एक्सपेंस कंपनी का हुआ है 438 करोड़ का लास्ट ईयर था, लास्ट क्वार्टर में 377.5 करोड़ का और करंट क्वार्टर में 339 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। लेकिन कंपनी का यहाँ पे एक अच्छी पॉइंट निकल गया है कि कंपनी का एक्सपेंस बहुत कम हुआ है, जिसके कारण कंपनी को प्रॉफिट देखने को मिला है। और लास्ट ईयर में लॉसेस था 17 करोड़ का, लास्ट क्वार्टर में 13.4 करोड़ का लॉस था और करंट क्वार्टर में इस बार प्रॉफिट है। मतलब पहले कंपनी को लॉस फेस करना पड़ा था, लेकिन इस बार कंपनी को प्रॉफिट वगैरह देखने को मिला है और कोई भी टैक्स वगैरह पे नहीं करना पड़ा। ईपीएस लास्ट ईयर में -4.47 रुपीज़ का, लास्ट क्वार्टर में 3.5 रुपीज़ का निगेटिव में और करंट क्वार्टर में 2.54 रुपीज़ का ईपीएस है, जो कि ईपीएस में इंक्रीज किया है प्रॉफिट के अकॉर्डिंग। मतलब कंपनी का इनकम में डाउन है क्योंकि डिमांड कंपनी थोड़ा सा डिक्रीज हुआ है, लेकिन कंपनी का प्रॉफिट में तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग जंप हुआ है। तो इसलिए आज कंपनी का रिजल्ट ठीक ठाक पेश किया और इसके शेयर को इम्पैक्ट कर सकता है इसके रेवेन्यू की, जो कि टॉप लाइन बोलते हैं, थोड़ा बहुत क्योंकि डाउन देखने को मिला है। अब देखना ये है कि कैसा परफॉर्म करता है, मार्केट सेंटीमेंट कैसा इसको बनाता है कल के दिन, उसके अकॉर्डिंग आप इसमें डिसीजन लीजिएगा। तो हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.